क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप फ्री फायर में सही से सैटिंग कैसे कर सकते हो मेरा मतलब है कि यह जो आपकी कंट्रोल सैटिंग है इसको आपको किस तरीके से क्या क्या रखना है चुकि आपको तो पता ही है कि ये जो हमारे free fire वाले हैं ये कितरे ज़्यादा महान और दयावान है इनको हर update में control setting और diamond के price में कुछ ला कुछ add करना ही होता है और मैं लिख के दे रहा हूँ कि आपको इन में से 5-6 setting के बारे में तो विल्कुल भी नहीं पता होगा और पक्ता गलस setting में खेलते होगे जिसको on करना चाहिए उसे off कर देते होगे जिसको off करना चाहिए उसे on कर देते होगे और वहीं तुम लोग सबसे बड़ी कलती कर देते हो और बस सोचते रहे जाते हो कि भाई यह सामने वाला बंदा तो इतना अच्छा खेल पा रहा है लेकिन हम नूबडों की तरह खेले जा रहे हैं यूँकि आपको नए-ने चीज़ा पता चलने वाली है इसलिए वीडियो का एक पार्ट भी स्किप मत करना और जल्दी से एक बार वीडियो के नीचे देखो आपने अभी तक लाइक वाले बटन पे क्लिक नहीं किया है तो भाई एक लाइक तो करी सकते हो यार और जो बंद वाले नोट पर अपने दोक्ति के पर खर रह तो आपको सब्सक्राइब होने लुक्त अगर हम इसे precise on scope पे रख कर खेलेंगे तो तब अगर आप अपने scope को on off करोगे तो आपका automatically aimlock नहीं होगा जहां पर आपने scope को on क्या होगा exactly वहीं पर आपका scope off हो जाएगा और अगर आप इसे full control पे कर दोगे तो आपका aimlock 0% हो जाएगा मतलब आप चाहे अपने scope को open करो या उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन हो है left fire बटन का तो अगर आपने अपने left fire बटन को always पे set कर दिया है तो हमारी custom है चुड़ी में left fire बटन पूरे टाइम दिखेगा लेकिन अगर आपने इसे show when scope पे set कर दिया तो यह आपको तभी दिखेगा जब आपने अपने scope को open करा करते ही यह कायब हो जाएगा तो इस बटन का चाहतर three finger या फिर four finger player यूज करते हैं आप लगाने के लिए तो आप भी इस बटन का यूज कर सकते हो उसके बाद आता है हमारा hold fire to scope option तो यह option सिरिफ और स्नाइपर चलाने के लिए ही है जैसे कि मानलो आपने इसे on किया हुआ ह है और आप में टूबी कार ना या फिर और चला रहे हो तो आपका अपने फाइर बिटन स्कोप ओपन और जैसी आप अपने फाइर बिटन को छोड़ों गे तो आपका एक पुलिट फायर होती आपका अटमेटिकली स्कोप आफ भी हो जाएगा लेकिन अगर आप पोल्ड फ पहले इसको पॉपन हो जाता है फिर उसके बाद फायर भी हो जाता है और पिर अपने आप इसको बंद भी हो जाता है तो इसलिए आप हमेशा इसको ऑन ही रखना उसके बाद आता है हमारा क्योंकि आप सिंप्ली अपने बटन बढ़ाने से कोई फैदा नहीं है उसके बाद आता है हमारा फ्री लुक और इसको ऑन करते ही हमें तीन ऑप्शन और दिख जाते हैं पैराशूट स्पिंट और ड्राइव फ्री लुक को ऑन करने से क्या होता है कि हम भागते बाग से आराम आप लोग इसको आप लोग पीछे देख सकते हों की तरीके से खतम हो चुकी है अगर आप तो आपके हाथ में वो गना जाएगी जिस गन में गोलियां होंगी लेकिन ये बात याद रखना कि आपकी गोली पूरी की पूरी तरीके से खतम होगी होगी उसके बाद आता है हमारा नेक्ट स्लोट जिसका नाम है ठ्रो एबल थे ना और इसके अंदर हमें दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं सबसे पहला है ग्रेड़ स्लोट का तो अगर आपने अपने ग्रेड़ स्लोट को सिंगल स्लोट पर कर रखा होगा तो आपकी जितनी भी ग्लूवल होंगी या फिर जि नीचे आता है ग्लूवल स्मार्ट फ्रो का उप्शन है ना तो यह उप्शन मुझे बहुत ज़्यादा बेकार भी लगता है और कभी कभी साही भी लगता है तो इस बटन से क्या होता है कि अगर आप इसे ऑन कर दोगे तो आपकी गेम में जो ग्लूवल होती है अगर आप इस बटन पर क्लिक कर दोगे तो आपकी अपने ही लग ऐना फार बटन नभी लगाई कके लाफशन कमरेशिव होतीर घाता है अरो जैसी तो आपको जल्दी यल्दी नीचे आने के लिए अपने स्प्रिंट वाले बटन पे भी क्लिक करना पड़ेगा वरना आप हवा में जूलते रह जाओगे और बहुत धीरे-धीरे नीचे पहुंचोगे लेकिन अगर आप इसे और दोगे तो जैसे आप लोग अरो प्लेंट से और रहेगा जिससे कि आप जल्दी यल्दी लेंड कर पाओगे तो इसलिए आप इसको हमेशा ओन ही रखना उसके बाद आता है रन मोड वाला उप्शन और इसमें तीन चीजे होती है क्लास